नमस्कार स्वागत आप सभी का हमारी खास पेशक्ष में आपके साथ मैं हूँ पूजा कविया गोमा ओमिक्रोन वेरियंट ने एक बाफर से देश और दुनिया को कुरोना के खतरे से अलर्च कर दिया है जब लोग आश्च्वस्त हो गए थे तो कुरोना की वापस एक खतरना वेरियंट के जर्य हुई इन हालातों में सवाल यह उठ रहे हैं कि क्या मौजूदा टीके ओमिक्रोन प्रजाती के वारस से हमारी रक्षा कर पाएंगे इस बारे में अभी विज्ञानिक परिक्षण बाकी है और विभिन राय सामने आ रही है एम्स के डिरेक्टर डॉक्ट वेरियंट के खिलाफ करोना वैक्सीन की प्रभावकारिता का गंभीर मुल्यांकन करने की जरूरत भी है स्पाइक प्रोटीन की उपस्ति से किसी भी मानव शरीर की कोशिकाओं में वारस को प्रवेश की सुविधा मिलती है इसे ही उस व्यक्ति के शरीर को संक्रमण निये ब और डेटा किस निशकर्ष पर पहुंसता है तो वहीं दक्षिन अफ्रीका में एक प्रमुक वायरो लॉजिस्ट ने कहा कि उमीद है कि मौझूदा टीके कोविड 19 से रक्षा करना जारी रखेंगे ऐसा इसलिए क्योंकि सुरक्षा टी कोशिकाओं द्वारा मध्यस्त से होत लेकिन हम यह नहीं जानते कि वास्तव में कितना अच्छा है फिलाल संक्रमित लोगों को देश में आने से रोकने और सही से स्क्रीनिंग के लिए पाबंदिया लगा दी गई हैं केंद्र सरकार ने गुरुवार को सभी राजियों और केंद्र शासित प्रदेशों से दक्ष करेंगे तो टीके का क्या असर रहने वाला है इस नए वेरियंट पर इसी को लेकर अब सब के बीच में जद्दो जहत हैं और साथी इसी को लेकर सवाल भी उठने लगे हैं दरसर नए जो वेरियंट है उससे लोगों में देहशत का महौल है लेकिन साथी साथ क्या जो इस वक्त भारत के हाराथ हैं वो इससे निपटने के लिए काफी हैं इसको लेकर जो है चर्चे आज हम करेंगे और खास मेवान हमारे साथ जुड़े होए हैं हमारे साथ डॉक्टर अंशुमन कुमार है सीनियर डॉक्टर धरमशीरा हॉस्पिटल से बहुत स्वागत है एण दॉक्टर अंशुमन हमारे आज की खास्कार कर्म हमर साथ छौती महीश्परी भी जुट चुक क्य दॉक्टर की तौर पर बहुत स्वागत है लग्युदा शौत महीश्परी आपका इस खास कारपरम में दॉक्टर स्वाति आप तक मेरी अवास पहुंच रही है। चले ब्रॉप्टर स्वाति से चर्चा करेंगे। फिरस से जुड़ने की कोशिश करेंगे। दॉक्टर हैं वी मैं पा कॉंच आपको मेरी आवास आ रही होगी क्षे। कि जो ओमिक्रोन वेरियंट है उसके असरदार होने पर जो सवाल उठ रहे हैं वो आखिर कर क्यों उठ रहे हैं क्यों कहा जा रहा है कि जो यह नया वेरियंट है बहुत घातक है पुझा देखे वाइंतर आजकर की तरह के वैश्चित महा वाइरस के संद्शना में बदलाओ जिसको मुट्रिसम कहते हैं एक सुभाव एक प्रक्रिया है जिसना तरह में मिलेगा संद्शना में बदलाओ आता जाएगा दो कैटेगराइज किया गया था वी यो सी वैरियेट ए सब्साना दोखे प्रक्रमिζ ₹ 1.1.529- disposi कि या पास इसका घृक लेटर से कुझा या पो यादर भाइन उर्वात था लेकिन ऑ मक्रॉन इसलिए है पकर नाम चैल्टि干 लों मॉलन प्रक्रमि says. इंडिया के नाम पे एक वायरस का नाम आया था तो बहुत हावा उसमें बवाल हुआ था फिर रिसाइड वायरस का नाम रखेंगे हैं अलफा बीजर गामा डिलिशा नियू लैम्डा तक हो गया था और एक पार कि इस वायरस का नाम नियू होगा लेकिद एक टेखनिकल स्थाइड रखेंगे हैं में था तक हाई इसमें और तक होगा अभी तर नहीं हुआ अभी तर नहीं हुआ अभी तर तो यह हुआ है कि यह संक्रामक जादा है चार उना ज्जादा इसागि दोसरी बारत गड़ी दुट सबस्क्राइब डिलता सब्सक्राइब फॉर्णा को लिए इन्टी बाड़ा बना दोबारा द्राइब से को सकते हूं यूंको टीका लगा है उसकता है कि कम असरदान हो वह सकता है अभी एक श्यक्राइब है यूर्ट यह ते डि़ो यह सब्सक्राइब करें तो यह तो यह तो रही कि क्यों हम इसको कह रहे हैं कि जो नया वेरिंट है तना खदर नाग है यह तो रही कि जो प्रतीरक्शक शम्ता है उस पर डेटे का आकलन हो आइसीमार पर क्या पहल जो है वह इस पर कर सकता है जिचिए डेफिनिटली जब इस तरह कोई वेरींट आता है जिससे हमें इस तरह की शंका दिखाई देती है कि वो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बाइपास कर सकता है और जो हम मौझूदा एंटी बॉडिज हमारी शरीर के अंदर है जो वैक्सीन के द्वारा बन रही है क्या वो उतनी असरदार होंगी या नहीं होंगी इस तरह का सवाल जब उठता है तो जितनी भी साइंटिफिक कम्यूनिटीज होती है वो ये प्रयास करती है कि इसकी जल से जल पुष्टी कर सके कि क्या हमें वैक्सीन में संचोधन करने की ज़रूत है हमें कितनी जादा सुरक्षा मिल रही है नहीं मिल रही है वो इं सारी बातों के कुष्टी करने की कोशिश करती है साथ ही हमें ये भी समझना है लेकिons जरूरी है कि भारत में ज़ादातर कउफिशिल्ड और कोवैक्सिन जैसी वैक्सीन लगी है और कोवैक्सिन के लिए अगर बात करें तो ये किल्ड वैक्सीन है क्योंकि ये काफी पुरानी तक्नीक से बनाई गई है तो हम एस भारतिये अगर देखें तो कही न कहीं थोड़ा एक एडवांटेज पर हैं बाकी लोगों से जिन लोगों को मेसिंजर आरेने वेक्सीन लगी हैं जहांकि वेक्सीन वेरियंस पर अच्छा असर नहीं कर पाती है लेकिन दूसरी बात ये जरूर है कि जब किसी भी वायरिस की इंफिक्शनेस बहुत बढ़ जाती है और वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तेजी से जंप करने लगता है ज्यादा लोगों को प्रभाविक करने लगता है तो एक पैनिक की सिच्वेशन बनती है एक घ लेकिन हमारे लिए आज भी जरूरी है कि हम उतना ही मास्क को पहन करके बाहर निकले सोशल दूरी जो है उसका ध्यान रखे भीड की जगे से बचे तो वह हमें लगतार करते ही रहना होगा क्योंकि भारत में भी देखिए अभी हम एक सो वीस करोर डोस लगा पाएं जिसमें से जिनों को डबल डोस लगी है उनकी जन संक्या भी अभी बहुत जादा नहीं है तो सरकार हर तरह से प्रयास करें कि लोगों को प्रेरित करें कि फर्स डोस जिनोंने लगवा लिए वो सेकिंड डोस लगवाएं जिनोंने नहीं लगवाई अभी तक उनके घर घर जाकर दस इसलिए चाहे कोई भी वेरियंट हमारे आसपास के उना गुम रहा हो हमें वैक्सीन लगवानी ही है तो जरूर वैक्सीन लगवाएं और यह जो एक कोशिश चल रही है बच्चों को सुरक्षित करने की और एक हर्ड इम्यूनिटी पैदा करने की सुसाइटी में उसके प्रती बार बार हम लोग दूसरी लहर, तीसरी लहर, चौथी लहर के चपेट में आई यह नहीं होना चाहिए और उसके लिए सबका योगदान ज़रूरी है एक तरफ सरकार अपने कदम उठाएगी किस तरह से हम इस नए वेरियंट के जिनोमिक सेक्वेंसिंग करें किस तरह से आन बिल्कुल और सतरक रहने की जैसे डॉक्टर स्वातिया पहले भी बोलती थी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अगर हम बात करें आप डॉक्टर अश्मान की यह उमीद के जा रही है और जो वहां पर वारल ओजिस्ट है वो भी यह कह रहे हैं कि मौझूदा टीके संक्रमन और बीमारी में अंतर समयना ज़रूई है संक्रमन का मतलब सिंपली हुआ थोट में कुर्णा वायरस पाया गया आटीविश्याटेश पॉस्टिव है विमारी मतलब इनके फेफ्टरी को इंस पिंको या किसी बियंको बैमेश किया और उनको लक्षन आगे तो संक्र जब आगे तो संक्रमन से बीमारी से बीमारी के चती गम इर होने में वैक्किन का रोल है इसमें कोई दोमत नहीं एक जब देखा गया ओमिक्रॉन ने एस प्रोटीन बिलीसन हुआ है इस प्रोटीन दिलीसन यह जगु कर रहा है कि आज टीचिए टेक्शन को कम कर रहा है पर दूसरा जो इवेड मेकैनिम्स में डेवलब किया है जिसके कारण एंटी बॉड़ी को चक्मा दे रहा है जो बने हुए इसके कारण हो सकता है संक्रमन दर बढ़ जाए लेकिन किसी को अखी कम घिर होने आईटी में भरती होने या बिमार होने से वैक्सिनेशन अभी भी एक जो बने है और तो वैक्सिन को लगा अगर दोनों वैक्सिन को लगा करें आप तो अभी भी पर सकते हैं को नया पैदा नहीं वैरस नहीं है वैरकिल यानिकी अन्शुमंजी कई तरीके वही है हमें वैसे ही हमें अपने सरक्षित प्रयां जयसे पहले रखा करते थे नाम बदल रहे हैं लेकिन जो हमें करना है वह वैसे ही करना है और भी बहुत सारी जानकारिया है जो हम खास मेमारों से लेंगे हैं अगर मौजूदा डाटा की बात करें तो यह डाटा कितना मददगार हो सकता है टीके के असर को बदले महौल में समझने के लिए कि लिए कर देटा अमारे पास है तो सबस्तों पहुंत तरह जो का slitisya सामने हैं जिन लोगों को सिर्षाल लगी होती है उनके अंदर गभ व्याक्ति होता है जिसको एक में सरफ दूसरे भीक्ति को प्हलाने की जो प्हती तो शुटी का कि यह उस्ती का मैं यह न साथ तौर से दिख रहा है कि जो वैक्सिन थे। वह मैं कोलाहा था मतद करिए वहा जा घाता सुराएं वही जादा सुरक्षित हा। अजय एक उत्य एक हमिया। और शुरू से अगर आप देखें जब वैक्सीन आई थी तो जब डेल्टा वेरियंट आया तो उसके बारे में भी साइंटिस्ट ने जो वैक्सीन मनुफेक्चरर्स हैं उनके जो डेटा है उसने ये शो किया कि कुछ ना कुछ वैरियंट के ऊपर भी ये वैक्सीन असरदार ह हैं अभी देखें आने वाले वक्त में और एक-दो हथे के अंदर मुझे लगता है वैक्सीन मनुफेक्चरर्स भी लगातार अब इस ओमी माइक्रॉन के ऊपर भी शोग करेंगे और ये बताने की कोशिश करेंगे कि उनके मौजूदा वैक्सीन इस वेरियंट के ऊपर कितन अब दो कुछ हद तक वैक्सीन जरूर कारगर होगी ऐसा बिलकुल नहीं होगा कि वैक्सीन एक दम बैकार हो जाएगी और बिल्कुल फायदा नहीं होगा तो कुछ फायदा जरूर मिलेगा साथ ही अगर अभी आप देखें तो बहुत सारे साइंटिस्ट जो है वो इस ओमी तक कीससे सामने आएं वो मैल केस कि अगर ढुर आब देखें डाटर एंजली जो है जोडिटार एंगा की हैड है medical association का अनका भी कहना है कि उन्हें यंग लोगों में जादा केस देखे हैं और 7 ही मैल केस च्जंदा देखे हैं लोगों में ज्याल ठीग दिकाई दे रहा है इ जो कि माइल डिजीज के लक्षन है तो संभावना है कि हो सकता है कि जो ओमनी माइक्रॉन की वज़े से बिमारी हो वो उतनी जादा तीवर ना हो लेकिन अभी आने वाले कुछ वक्तों में ये डेटा और सामने आएगा और ये और क्लियर होगा कि किस तरह के प्रवित्ती ये तो नया वारियंट है वो दिखा रहा है क्योंकि अब तो कई देशों में पुष्टी हुई है इस विरियंट की और भारत में भी जिस तरह से बात हो थी कि शायद बैंगलॉर में भी दो साउथ अफरिकन पेशिंस ऐसे मिले हैं जनमें इसकी पुष्टी हुई है तो अब ध वेक्सिनेशन केंपेंड को सुध्रिड बनाए तेज करें तो लगातार सरकार भी अपने टोस पर है और कोशिश कर रही है कि जिसका जैसे ही इसके बारे में पताच लगा हैं जल्द से जल्द जो है इसको कंटेन कर पाएं और भारत में यह उतनी तेजी से ना फेले जैसे क कि कुछ और देशों में इस वक्त हम देख रहे हैं बिल्कुल डॉक्टर स्वाती आपने बताया विस्तार से कि क्या कुछ जो है इस वक्तियां चल रही है जो कहा गया है वारबार की ओमिक्रोन वेरियंट में उसके जो स्पाइक प्रोटीन में हैं तीस से अधिक बदला हु जो थट्टू मुटेसंस की बात हो रहे हैं इस पाइक प्रोटीन में बदला है उसमें इस तरह के अलग-अलग मुटेसंस नहीं है हैं जो एग्जेस्टिंग बाड़ी को खास करके अभी हमारे कंट्री में चन्रडी में वैक्निसन चालो हुआ था तो अभी प्रतिदोधर्शम्ता की जो एट्री बाड़ी का लेवल है वो कम होने लगी है तो कमते हुए गिरते हुए बात्रा में हो सकता है कि इसकी हमें जानकारी रहनी चाहिए और यह जानकारी है कि ओमिक्रों की सिर्फ टीजीज नहीं करा रहा है दूसरा जो लोग वैस्टेंट हैं उन में अधी गंभी प्रूफ नहीं ले रहा है तो अच्छी बात है इसलिए आज भी मेस्ट यहीं है कि वैस्टिनेशन प्रॉस् को बढ़ाते रखें और पॉब्लिक से रिक्वेस्ट है कि जाके असाफ फास वैस्टिन कराएं अपने भी रोज को पूरा करें जो एक दोज लेके बिसकर के बैठे हैं वह जाके दोज लें तभी जाके आप इसके फर्दर प्रॉस्टिन को लोग सब्सक्राइए बिल्कुम सब्सक्राइब को लेकर करने पड़ेगी रॉक्टर स्वाथी आप इस बात से सहमत होंगी कि स्ट्रीन आएगा और यह सब चीज़े तो फैलेंगी ही लेकिन हमें एतियाद बरतने की ज़रूरत है पहले जो चीज़ें हो चुकिए उससे हमें सबक भी लेना होगा बिल्कुल सबक लेना होगा देखें दूसरी लेहर बहुत जादा कष्टकारी रही और कोई भी उससे अच्छूता नहीं रहा और हर किसी ना किसी ना किसी फॉर्म में उसके कष्ट कुछ हिला है और हम जानते है कि किस तरह से उसने कहर हम लोगों पर भरबाया था तो हमें अब सब्सक्राइब कर दोबारा वो मनजर हम लोग ना देखें उसकी पूरी कोशिश करनी चाहिए और जैसे कि डॉक्टर अंशमा ने सही बाद बोलिए कि जो एंटी बोडी लेवल्स है हमारे हम लोग क्यूंकि काफी पहले वेक्सिनेशन केंपें स्टार हो गया था और अगर संकरमन बढ़ता है तो सब से जाधा अगर किसी इन्फैक्शन के आएंगे तो पहले हमारे हमारे पास बहुत लिम्मिटेद नंबर है घल युश का दूसरी लहर में भी आपने डेखा कि कििने सारे की सहाधत हुई तो ऐसे बें जरूरी है कि हम एक ये बड़ा नि उन लोगों को जो की केर प्रोवाइट करेंगे और लोगों को मनने से बचाएंगे उनको सुरक्षित कर पाएं. साथी जस तरह से देखें यह लगतार बात है और बार बार सब लोग, आप लोग भी लोगों को यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यह नहीं सोचें कि कॉरोना खतम हो गया है, यह बिल्कुल न Aufनारत में कम केसARS अरहे हैं, तो दुबारा बंढने की सभाबनाय नहीं होगी या यहां पर हम उस तरह का बंदर नहीं देखेंगे जो योरोप में हुआ है, ऐसा हमें बिलकुल नहीं सोच के बैठा है, हमको अपनी तैयारी पूरी रखनी है, आप जो करना चाहते हैं, जहां जाना चाहते हैं, वो आप सब कुछ करिए, लेकिन COVID प्रोटोकॉल को मत क्योंकि अक्सर हमारे अंदर एक तिलाफर वाही के जो प्रवित्ति आ जाती है, यह जो प्रवित्ति है, यही हमें जादा नुकसान देती है, तो अगर हम अगर हम जो अपना काम करना चाहते हैं, आजीव का कमाने के लिए निकल रहे हैं, वो भी करें और साथ ही COVID पूटोक में जाने की और अपने परिबार में इंफेक्ष्टि ले जाने की समभावना अधिक काम कर सकते हैं, इसके लिए किसी और में जहार आ सकते हैं, तो यह जाती कम ऑप करें, और शरकार तो और से पूरी खरना लिए हुआ है, यह ज़ो के वो दुन हो हम पहुआँ और भार हम सब को मानना होगा समझ रहाँगा बेराल बहुत शुक्रिया आप दोनों खास मेमानों का आप हमारे साथ जुड़े और कितना असरदार अब रहने वाला है इंग्जेक्शन इसी को लेकर हमने चर्चा की फिलाल के लिए खास पेशकर श्मित नहीं नमस्कार